तो स्टूडेंट्स बात करते हैं next preparation method of amines, that is the Hofmann bromoamide degradation reaction. Hofmann ये साइंटिस्ट का नाम है होफमान। इन्होंने क्या किया था, ब्रोमो, ब्रोमो का मीन्स ब्रोमीन, ठीक है, और अमाइड, अमाइड ही है, तो ब्रोमीन और अमाइड, अमाइड की रिएक्शन ब्रोमीन से कराया इन्होंने, तो इसलिए bromo amide, Hofmann bromo amide reaction ये कहलाया, ठीक है। और इससे इन्होंने प्रिपेयर किया अमाइंस, ठीक है, और वो भी कैसा, प्राइमरी अमाइन इन्होंने प्रिपेयर किया था। और ये डिग्रेडेशन रिएक्शन कहलाती है। डिग्रेडेशन का मीन्स होता है कि रिड्यूस हो जाना, कार्बन नंबर जो है ना वो रिड्यूस हो जाता है, यानी जितना आप अमाइड में कार्बन होगा, मान लीजिए अमाइड में फाइव कार्बन है, ठीक है, तो अमाइन जो बनेगा उस अमाइन में फोर कार्बन होंगे, यानी लेस देन वन कार्बन, ठीक है। इसी को हम डिग्रेडेशन कहते हैं, यानी reduction of the carbon number, ठीक है। तो देखिए इसमें इन्होंने क्या क्या है, Hofmann prepared primary amines by treating an amide with bromine, bromine का one molecule in an aqueous sodium hydroxide solution, ठीक है, और सोडियम हाइड्रोक्साइड का एक्वस सॉल्यूशन भी लिया गया। तो देखिए रिएक्शन जो है वो एक, एक स्टेप में मैं यहाँ पर बना, तो ये है अमाइड, ठीक है, ये कोई अल्काइल ग्रुप है, ठीक है। अमाइड के बारे में हम पहले भी बता चुके हैं अमाइड क्या होते हैं। Amines are the derivatives of carboxylic acid. ये है ब्रोमीन, ठीक है, और ये इसके फोर, ये वन मॉलिक्यूल और four molecules of aqueous sodium hydroxide solution, ठीक है। प्रोडक्ट्स में देखिए क्या बन रहा है, ये आपका मेन प्रोडक्ट है, that is a primary amine, उसके साथ साथ सोडियम कार्बोनेट बन रहा है, उसके साथ साथ सोडियम ब्रोमाइड बन रहा है, और क्या बन रहा है, वाटर मॉलिक्यूल्स, ठीक है। देखिए in this reaction, in this degradation reaction, migration of an alkyl और aryl group takes place from carbonyl carbon of amide to the nitrogen atom, ठीक है। So the amine so formed contains one carbon less than the present of the present amide, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये कहना है कि जो ये है अल्काइल ग्रुप, इसका माइग्रेशन हो जाता है। अभी ये किससे जुड़ा हुआ है, कार्बन से, ठीक है, इस कार्बोनाइल से, लेकिन इसका माइग्रेशन हो जाता है यहाँ से इस नाइट्रोजन पर आ जाता है, ठीक है। तभी यहाँ पर क्या हो जाएगा, आर और सीधा ये एन एच टू से जुड़ जाता है। यहाँ से देखिए ये सी ओ यहाँ से एस्केप कर रहा है एक्चुअली, ठीक है। तो ये है, this is the migration of alkyl group from carbonyl carbon to the nitrogen, ठीक है, नाइट्रोजन पर ये माइग्रेट कर रहा है बस। तो आपको इतना ध्यान रखना है। देखते हैं इसकी मैकेनिज्म कैसे है, ठीक है। तो मैकेनिज्म को समझने के लिए देखिए सबसे पहले पहले क्या होगा, जो ये अमाइड है, राइट, इस अमाइड को सोडियम हाइड्रोक्साइड का एक्वा सॉल्यूशन का पहला मॉलिक्यूल क्या करता है, ये OH जो है वो न्यूक्लियोफाइल की तरह वर्क करता है और इसके हाइड्रोजन को क्या करता है, अट्रैक्ट कर लेता है, राइट। और ये हाइड्रोजन और, अ, नाइट्रोजन के बीच जो बॉन्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स थे वो नाइट्रोजन के पास आ जाते हैं, जिसकी वजह से नाइट्रोजन पर आ जाता है निगेटिव चार्ज। और ये हाइड्रोजन कैचअप करके ये वाला तो कितना वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से एलिमिनेट कर जाता है, ठीक है। और सोडियम जो ये बचा हुआ है, ये सोडियम जो है अभी फिलहाल इसी के साथ सॉल्ट फॉर्म में रहता है, ये देखिए इस फॉर्म में, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, इस पर निगेटिव चार्ज है, इसके साथ साथ सोडियम रहेगा यहाँ पर। अब क्या होता है, दूसरा जो मॉलिक्यूल था, एक मॉलिक्यूल था ब्रोमीन का, ठीक है। ब्रोमीन जो मॉलिक्यूल है वो क्या कर, उस पर क्या करता है, ये नाइट्रोजन जो है वो अटैक करता है, ठीक है। और ब्रोमीन का ए बॉन्ड जो है, ब्रोमीन ब्रोमीन वो बॉन्ड क्या होता है, ब्रेक हो जाता है। इसका जो निगेटिव पार्ट है वो निगेटिव पार्ट जो सोडियम यहाँ पर था इसके साथ क्या करता है, कंबाइन अप कर जाता है, राइट। और N A B R form कर लेता है और यहाँ से, अ, as a product, as a side product eliminate हो जाता है। अब यहाँ पर देखते हैं कि जो बी आर जो है, बी आर नाइट्रोजन के साथ बॉन्डेड हो गया, ठीक है। अब दूसरा मॉलिक्यूल जो एक्वस सॉल्यूशन का सोडियम हाइड्रोक्साइड था, ठीक है, उसका ओ एच क्या करता है, इस दूसरे वाले हाइड्रोजन को जो कि नाइट्रोजन से लगा हुआ है उसको अट्रैक्ट करता है, राइट। और फिर से ये वाटर मॉलिक्यूल जो है बना के एलिमिनेट कर जाता है, ठीक है। यहाँ पर फिर से वही नाइट्रोजन पर क्या आ जाता है, निगेटिव चार्ज आ जाता है और ये सोडियम इसके साथ आ जाता है, राइट। अब होता क्या है यहाँ पर, ये जो निगेटिव चार्ज था, निगेटिव चार्ज क्या करता है, अ, जो कार्बन और नाइट्रोजन के कार, कार्बन के साथ क्या है, डबल बॉन्डिंग फॉर्म करता है। जैसे ये डबल बॉन्ड बनाएगा कार्बन को तो फोर बॉन्ड ही बना सकता है, तो ये वाला ऑक्सीजन के साथ ब्रांड बॉन्ड जो है वो ब्रेक हो जाता है, जिससे ऑक्सीजन पर जाता है निगेटिव चार्ज, ठीक है। ये देखिए ऑक्सीजन के साथ आ गया निगेटिव चार्ज। अब ऑक्सीजन के पास निगेटिव चार्ज आ गया, ये क्या करता है, फिर से बैक बॉन्डिंग करता है और इस बार जो है कार्बन और एल्काइल ग्रुप वाला ये बॉन्ड जो है वो ब्रेक हो जाता है, ठीक है, और एल्काइल यहाँ से फ्री हो जाता है, राइट। अब एल्काइल जो फ्री हो गया निगेटिव साइन के साथ, ये क्या करता है, ये नाइट्रोजन पर अटैक करेगा। नाइट्रोजन पर जैसे ही अटैक करेगा तो ये बी आर और एन नाइट्रोजन का जो बॉन्ड है वो ब्रेक हो जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या हुआ, शिफ्टिंग हो गया, यानी ये का जो है क्या कहते हैं अल्काइल ग्रुप, ये क्या करता है, ये कार्बन से हटकर कहाँ पहुँच गया, नाइट्रोजन के पास। ये देखिए nitrogen, this is known as the migration of alkyl, alkyl or the aryl group, ठीक है। ये देखिए एल्काइल हो सकता है आर, ठीक है, या फिर एराइल हो सकता है अगर ये आपका एरोमेटिक कंपाउंड है, करेक्ट।
इसी को हम रेट डिटरमाइनिंग स्टेप भी कहते हैं। This is also known the rate determining step, ठीक है। केमिकल काइनेटिक्स चैप्टर में इसको पढ़ेंगे, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप। फिर उसके बाद ये देखिए यहाँ पर फिर क्या करता है, अब यहाँ पर होगा क्या, ये जो बी आर है ये कहाँ, वही जो इसके साथ एन ए था, मैंने यहाँ आपको बताया था, इसके साथ क्या है, यहाँ पर एन ए भी था, ये एन ए के साथ जो कि इस मॉलिक्यूल से आया था, इस मॉलिक्यूल से आया था, ठीक है। तो इसके साथ ये क्या करके कंबाइन करके एन ए बी आर यहाँ पर फॉर्म कर लेता है, ठीक है। और ये देखिए अब यहाँ पर क्या आ जाए, ये कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर फॉर्म हो जाता है ये, ठीक है। अब यहाँ पर होता क्या है कि जो अगला मॉलिक्यूल है N A O H sodium hydroxide का, वो क्या करता है, इस कार्बन पर अटैक कर रहा है, कार्बन के साथ ये ओ एच बना रहा है, और ये जो कार्बन और नाइट्रोजन के बीच डबल बॉन्ड था वो फिर से ब्रेक हो जाता है, और यहाँ पर आ जाएगा आपका इस नाइट्रोजन पर निगेटिव चार्ज, ठीक है। जो OH यहाँ से इस कार्बन के साथ अटैच हुआ था उसका हाइड्रोजन जो है वो अट्रैक्ट कर लेता है ये नाइट्रोजन, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन नाइट्रोजन के साथ आ जाता है, जिसकी वजह से जो ऑक्सीजन है इस पर क्या आ जाता है, निगेटिव चार्ज, और ये वाला जो आपका सोडियम है ये इस निगेटिव के साथ यहाँ पर अटैच हो जाता है। ये देखिए कुछ इस तरीके से, राइट। और नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है कि कार, ये नेक्स्ट मॉलिक्यूल जो है सोडियम हाइड्रोक्साइड का, वो फिर से OH उसका निगेटिव पार्ट एक न्यूक्लियोफाइल की तरह वर्क कर रहा है और इस कार्बन पर अटैक कर रहा है, राइट, जिसकी वजह से क्या होगा, कार्बन और नाइट्रोजन का ये वाला बॉन्ड जो है वो यहाँ से ब्रेक हो जाएगा, राइट, और कार्बन नाइट्रोजन पर क्या आ जाएगा, एक निगेटिव चार्ज आ जाएगा, कुछ इस तरीके की स्पीसीज बन जाएगी, ठीक है। अब ये क्या करेगी, जो न्यूक्लियोफाइल की तरह वर्क करेगा और ये हाइड्रोजन को यहाँ से अट्रैक्ट करेगा अपनी ओर, राइट, इसके साथ हाइड्रोजन चला जाएगा, जिसकी वजह से नाइट्रोजन ऑक्सीजन पर आ जाएगा निगेटिव चार्ज, और ये सोडियम जो था वो इस निगेटिव पार्ट के साथ आ जाएगा, राइट। तो स्पीसीज कुछ इस तरीके की बन जाएगी ये, ठीक है। और ये क्या होगा, इसको हम शॉर्ट में कहेंगे N A two C O three, N A two C O three, this is the N A two C O three sodium carbonate. और इसके साथ साथ ये बन जाएगा, ये क्या है, this is my main product, that is the primary amine, यही बन जाएगा, दिस इज द होफमान। अब देखिए यहाँ पर क्या क्या चीज़ फॉर्म हुई है, तो दो चीज़ें तो यहाँ से ही फॉर्म हुई है, एक ये मेन प्रोडक्ट है, एक ये मॉलिक्यूल बना है sodium bicarbonate, sodium carbonate N A two C O three, right. उसके साथ साथ क्या क्या बना था, उसके साथ साथ आपका बना था एन ए बी आर, देखिए एक मॉलिक्यूल यहाँ पर बना था एन ए बी आर का, और एक मॉलिक्यूल जो है वो यहाँ पर बने था एन ए बी आर का, ठीक है। तो दो मॉलिक्यूल्स ये एन ए बी आर के फॉर्म हुए हैं, ठीक है, और दो वाटर मॉलिक्यूल्स, एक यहाँ पर एक यहाँ पर, तो दो वाटर मॉलिक्यूल्स फॉर्म हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इस रिएक्शन में देखिए एक अमाइन बना है, ये तो मेन प्रोडक्ट है ही, इसके साथ सोडियम बाई का सोडियम कार्बोनेट एक मॉलिक्यूल है, दो एन ए बी आर के मॉलिक्यूल्स हैं और दो जो है वाटर मॉलिक्यूल्स यहाँ पर हैं।
ठीक है, तो यहाँ पर जो है आपकी ये प्रिपरेशन मेथड्स एंड हो जाती हैं। ठीक है, अब हम नेक्स्ट वीडियो में जो है।